श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दर्शकों, गुरुवार के दिन कुछ विशेष कार्य, कुछ विशेष उपाय करने से आपको पता है कि विशेष फल की प्राप्ति होती है। परंतु दोस्तों, ये भी मान्यता है कि गुरुवार के दिन अगर कुछ कार्य नैतिक तरह से किए जाए और उनको नियम में बना लिया जाए और प्रतिवार को यानी कि सप्ताह के जब सात दिन होते हैं तो उन सातों दिन इन कार्य को किया जाए तो लाभ की भी प्राप्ति अवश्य होती है और लाभ ही नहीं बल्कि अधिक लाभ की प्राप्ति होती है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम आप लोगों को 23 फरवरी दिन गुरुवार का एक छोटा सा अचूक उपाय बताने जा रहे हैं। उपाय क्या, ये कार्य हैं और इन कार्यों के आप लोगों को नियम बनाने चाहिए। खासकर गुरुवार ही नहीं बल्कि आप लोगों को हर दिन इन कार्यों को ज़रूर करना चाहिए। अगर इन कार्यों को आप करते हो तो आपके घर में कभी गरीबी नहीं आएगी, कभी निर्धनता आपके घर में नहीं आएगी, दुर्भाग्य कभी आपका पीछे नहीं पड़ेगा। हर बार आपको सौभाग्य की प्राप्ति होगी, घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहेगी, प्रत्येक कार्य में आप लोगों को सफलता प्राप्त होगी। ऐसे में दर्शकों, इन कार्यों को करना वाकई में लाभकारी माना जाता है और ये भी कहा जाता है कि जो मनुष्य इन कार्यों को नैतिक तरह से करता है और अपने जीवन में नियम भी बना लेता है तो उसके घर में कभी गरीबी नहीं आती है। ऐसे में दर्शकों, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। साथ ही अगर हो सके तो अपने मित्र दोस्तों से इस छोटी सी जानकारी को, इस छोटे से उपाय को शेयर जरूर कर दें ताकि उन्हें भी अपने जीवन की कुछ नैतिक जानकारी प्राप्त हो सके और इन कार्यों को कर वह भी अपने जीवन के दुर्भाग्य, निर्धनता को दूर कर सके और साथ ही सौभाग्य की प्राप्ति हो सके। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि गुरुवार का दिन भगवान श्री हरि विष्णु को समर्पित होता है, बृहस्पति को समर्पित होता है। ऐसे में दर्शकों, आपको ये भी पता है कि हर व्यक्ति को सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठना चाहिए, क्योंकि दोस्तों जो व्यक्ति लेट उठता है, 10 बजे से बाद उठता है या फिर 10 बजे उठता है तो इसे शास्त्रों के अनुसार सही नहीं माना जाता है। कहा जाता है कि जो व्यक्ति लेट उठता है उसका चंद्र कमज़ोर हो जाता है और जिस व्यक्ति का चंद्र कमज़ोर हो जाता है उसका मन चिंतित रहता है, किसी भी कार्य में मन नहीं लगता है, किसी भी कार्य में सफलता प्राप्त नहीं होती है। ऐसे में आप लोग गुरुवार के दिन या फिर किसी भी अन्य दिन सुबह जल्दी उठे और उठने के पश्चात आप स्नान करें। स्नान करने से पूर्व आप भगवान सूर्यदेव को पीतल के लोटे में जल अर्घ दें। जल अर्घ देते समय ओम नमो सूर्यदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करें। अन्यथा इसके बाद आप अपने घर के पूजा स्थल पर दीपक जलाएं, घर के पूजा स्थल पर पूजा करें। और उसके बाद दोस्तों, आपके घर में अगर गाय है तो आप लोग गाय को गुड़ खिलाएं या फिर गाय को हरा चारा खिलाएं और उसके बाद में गाय के सिर पर और उसके शरीर पर आप हाथ जरूर फिराएं।
दोस्तों, कहा जाता है कि गाय माता को चारा खिलाने से 33 करोड़ देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है। दोस्तों, मान्यता है कि गाय माता के शरीर पे 33 करोड़ देवी देवताओं का वास होता है, क्योंकि दोस्तों जब समुद्र मंथन हुआ था तो उस दौरान 33 कोटि देवी देवताओं का आशीर्वाद गाय माता को प्राप्त हुआ था, क्योंकि समुद्र मंथन के दौरान जब 12 रत्न उत्पन्न हुए थे तो उनमें से एक गाय माता भी थी। और ऐसे में भगवान देवताओं ने गाय को मनुष्य के कल्याण के हेतु यहाँ भेजा था और इसलिए गाय माता को 33 कोटि देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त है। और ऐसे में जो व्यक्ति गाय माता को चारा खिलाता है, प्रतिदिन उनकी पूजा करता है, तो उसके घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहती है। ऐसे में दर्शकों, आप लोग guruwar के दिन हो सके तो कहीं भी किसी भी मंदिर में जाकर पूजा करें, गरीब लोगों की सहायता करें और हमेशा दान जरूर करें। दान में आप लोग भोजन या फिर कपड़े अवश्य दान करें, कभी भी आप लोग धन का दान ना करें, क्योंकि दोस्तों देखा जाए तो जो धन है, जो पैसे हैं, उन्हें हम लक्ष्मी का रूप मानते हैं और अगर हम दान के दौरान किसी भी व्यक्ति को हमारे घर की लक्ष्मी दे देते हैं तो उसे शुभ नहीं माना जाता है। ऐसे में आप लोग इन कार्यों को जरूर करें, घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहेगी। उम्मीद करते हैं कि आप सभी को यह वीडियो पसंद आया होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें। उम्मीद करते हैं कि आप सभी का वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।